नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपके एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज हम एक laptop का keyboard चेंज करेंगे। मेरे पास जो ये laptop है एचपी का, इस पे मैं keyboard चेंज करूंगा। एक्चुअली इसकी काफ़ी सारी कीज़ ख़राब हो चुकी हैं, ठीक है ना, तो इसका हम keyboard चेंज करेंगे पूरा। तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे हम एक laptop का keyboard चेंज करते हैं, ठीक है गाइस। और जो keyboard है वो मैंने ऑनलाइन मंगाया है अमेज़न से, ये वो keyboard आ चुका है। इसको हम अनबॉक्स करके उस keyboard को इस laptop में लगाएंगे। और दोस्तों मैंने कंप्यूटर हार्डवेयर के ऊपर भी अलग से वीडियो बनाया है, प्लस मैंने laptop की भी रीअसेंबलिंग की है। मेरे पास एक laptop था जिसकी बॉडी पूरी खराब हो चुकी थी, तो मैंने उसकी नई बॉडी मंगाई अमेज़न से, एंड then मैंने उस laptop को दोबारा से असेंबल करके उस नई बॉडी को उस पर लगाया। उसका भी मैंने पूरा वीडियो डिटेल में बनाया है, तो वो भी आप हमारे दूसरे चैनल पर देख सकते हो जिसका नाम है कोडिंग इन हिंदी। तो उसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जाके देख सकते हो। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल बिल्कुल नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए गाइस शुरू करते हैं ये वीडियो।
तो गाइस ये जो एचपी का laptop है ये मेरे क्लाइंट का है और इसमें एक्चुअली कीज़ काम नहीं कर रही हैं, बहुत सारी कीज़ नहीं कर रही। और ये जो laptop है ये एचपी का है, I three model है ये, तो बिल्कुल नया जैसा दिख रहा है वैसे तो laptop, मगर दिक्कत इसमें ये आ रही है कि इसमें कुछ काम ही नहीं हो पा रहा है क्योंकि इसमें कीज़ ही काम नहीं कर रही हैं, है ना। और आपकी एंटर कीज़ नहीं कर रही है, बहुत सारी कीज़ नहीं काम कर रही, तो फिर पूरा का पूरा laptop आपका एक तरह से ख़राब हो, ख़राब की तरह ही हो गया, मतलब ख़राब ही हो गया है। इसमें दूसरा ऑप्शन है कि आप इसमें यूएसबी keyboard लगा सकते हो वायर वाला, मगर दिक्कत ये है कि जो हमारा क्लाइंट जिनका ये laptop है तो इनको ट्रैवल भी करना पड़ता है, कई जगह मीटिंग वगैरह में जाना पड़ता है, तो वो laptop कैरी करते हैं, तो हर जगह keyboard कैरी करना सही नहीं लगता। तो ये हमने ऑनलाइन हमने ये keyboard मंगाया है, तो इसकी भी unboxing करेंगे। और अगर आप लोगों का कोई भी laptop है किसी भी कंपनी का है और आपके keyboard में भी कुछ इसी, इसी तरह की दिक्कत है तो आप भी ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो। मैं लिंक नीचे भी दे दूंगा, उस लिंक में क्लिक करोगे तो आपको keyboard दिखाई दे दिखाई देंगे। आप अपने मॉडल के हिसाब से आप उसको लेना होता है हमेशा। तो ये हमारा keyboard है और keyboard लगाना बहुत ही ईजी होता है गाइस, सच बताऊँ ये हार्डली पाँच मिनट का काम है। कुछ laptop ऐसे हैं जैसे गेमिंग laptop आप देखोगे जो महंगे वाले आते हैं, उसमें आपको पूरी बॉडी खोलनी पड़ती है, मगर ज़्यादातर laptop में आपको बॉडी खोलने की जरूरत नहीं पड़ती है, आप ऊपर से ही keyboard को निकाल सकते हैं और लगा सकते हैं। तो ये keyboard मैंने हज़ार रुपये में ऑनलाइन ऑर्डर किया है। तो ये मॉडल टू मॉडल डिपेंड करता है कि keyboard कितने का आता है। तो ये जो laptop है 2016 मॉडल है। तो ये हमारा keyboard है, इसको मैं दिखा देता हूँ। पीछे से इस तरह से ये दिखता है और बहुत ही स्लिम होता है क्योंकि laptop में लगना होता है। और ये पीछे इसकी डाटा केबल है एक तरह से, जो भी आप की प्रेस कर रहे हो उसका सिग्नल इस डाटा केबल के थ्रू हमारे जो laptop के मदरबोर्ड है उसमें जाता है।
तो बस आपको बस यही लगाना पड़ता है इसमें जो केबल है बस। तो चलिए गाइस, ये इस laptop के अभी हम खोल के इसमें हम नया keyboard लगाएंगे और ये जो पुराना keyboard इसमें लगा हुआ है इसको हम निकाल लेंगे। तो पूरा स्टेप हम लाइव आपको दिखाएंगे यहाँ पर। तो ये नया keyboard है और ये यहाँ पर लगेगा और पुराना keyboard हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो ये हमारा स्क्रू ड्राइवर है। तो जल्दी से हम इसके स्क्रू खोलते हैं और फिर keyboard लगाते हैं। तो ये जितने भी कीज़ अभी काम नहीं कर रही हैं इसको लगाने के बाद काम करने लग जाएंगी। आपके keyboard के ठीक पीछे पे एक स्क्रू होता है, तो किसी किसी keyboard में दो तीन होते हैं, किसी में एक ही होता है। तो आपको जस्ट keyboard के पीछे वाले जो स्क्रू होते हैं वो निकालना है। तो आप दो तीन स्क्रू निकाल के रख सकते हो। हो सकता है कि आपको आइडिया ना लगे तो आप दो तीन निकाल लीजिए keyboard के ठीक पीछे वाला स्क्रू। तो छोटे छोटे स्क्रू होते हैं, स्क्रू को संभाल के रखना गाइस, बहुत जल्दी मिस हो जाते हैं। ये निकाल लिया है और काफ़ी सारे laptop के पीछे पे यहाँ पर बना होता है साइन कि keyboard का, और कईयों में नहीं बना होता है, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। आप जस्ट keyboard के पीछे वाले स्क्रूज को निकालना है आपको। तो स्क्रू तो हमने खोल दिया है। अब हमें क्या करना है, इस keyboard को निकालना है और वो भी स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से। तो हम ऊपर से जो साइड में इसके लॉक लगे होते हैं keyboard के, प्लास्टिक के लॉक टाइप के होते हैं, तो उसको हल्के हल्के पुश करके खोलना है, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ इस तरह से। तो कितने ईजिली गाइस ये keyboard खुल गया देखो यहाँ से। और आपको बस अब डाटा केबल यहाँ से निकालनी है। तो ये डाटा केबल मैंने यहाँ से निकाल ली है। अब हम लगाएंगे अपना नया keyboard. ये भी बिल्कुल नया लग रहा है देखने में, बट ये फंक्शन नहीं कर रहे काफ़ी सारे इसकी कीज़। अब हम लगाएंगे ये नया वाला keyboard. पीछे से दोनों के आप देख सकते हो डिज़ाइन अलग है। तो जो नया ये keyboard होता है इसमें टेप लग, लगी होती है डाटा केबल पे। तो पहले हम उस टेप को निकाल देंगे। तो ये टेप हमने निकाल दी है यहाँ से।
तो पहले मैं आपको इसको लगा के दिखाऊंगा, थोड़ा जूम करके दिखाऊंगा मैं आपको, और प्लस इसको लगाने के बाद सबसे पहले हम इसको टेस्ट करेंगे। इसको पूरा लॉक नहीं करेंगे keyboard को। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे जूम करूँगा आपको दिखाने के लिए। ये इसका लॉक है, इसको खोलेंगे, ये इसकी स्ट्रिप टाइप की जो है डाटा केबल, इसको हल्का सा इसमें लगाएंगे, जिसको आप data cable plus power cable दोनों कह सकते हो, एक ही केबल होती है इसमें। इसी के थ्रू keyboard में पावर भी जाती है और डाटा भी ट्रांसफ़र होता है जो भी की आप प्रेस करते हो। तो आप देखोगे भाई गाइस, ये मैंने लॉक पर दबा दिया, ये लग चुका है। बहुत ही आसान होता है इसको लगाना। अब हम आ, इसको अभी लॉक नहीं करेंगे की keyboard को, वरना हमें अगर कोई मान लो कि keyboard नहीं चलता है तो दोबारा से इसको खोलना पड़ेगा। तो हम यहाँ से अपना laptop को पहले ऑन करेंगे और सारी कीज़ चला के चेक कर लेंगे। जो पुराना हमारा keyboard था उसमें समझ लो 80% कीज़ काम ही नहीं कर रही थी, पता नहीं क्या दिक्कत आ गई थी। तो मैं यहाँ पर नोटपैड खोलूँगा पहले और उसमें हम सारी एक एक करके की प्रेस प्रेस करके देखेंगे सभी चल रही है नहीं चल रही। तो इसमें इनकी विंडोज़ सेवन डली हुई है। तो हम यहाँ पर नोटपैड खोल देते हैं। गाइस जब भी आप अपना keyboard मंगाओगे तो हमेशा मॉडल के हिसाब से मंगाना है, अदरवाइज़ वो फिट ही नहीं होगा फिर। तो यहाँ पर हम पहले इसका फ़ॉन्ट बड़ा कर देते हैं, यहाँ पर आपको दिखाई नहीं देगा। और बताता हूँ गाइस, आपका मॉडल नंबर आपके laptop के पीछे लिखा होता है, तो वो डाल के आप सर्च कर सकते हो जब भी आपको keyboard लेना हो। तो मैंने बड़ा कर दिया है, कंट्रोल ए करके मैं इसको हटा देता हूँ और यहाँ पर सारे की हम एक करके प्रेस करके चेक करेंगे। तो ये फर्स्ट क्लास चल रही गाइस, सारी कीज़ काम कर रही है, आप देख रहे होंगे। तो यहाँ पे एक लाइक तो बनता है गाइस, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब हम इस keyboard को फिट कर देंगे। तो पहले मैं सेट डाउन कर देता हूँ laptop को। अब हम इसको तरीके से फिट कर देंगे। नीचे पे लॉक देख रहे हो, पहले इन लॉक को इनमें फंसाना होता है, फिर साइड के और ऊपर के लॉक को हमें लगाना होता है प्रेस करके। कोई इसमें वो नहीं होता, बस हमको यहाँ से प्रेस करना है और बाद में पीछे से स्क्रू लगाने होते हैं। तो आप देख रहे होंगे मैं कैसे प्रेस कर रहा हूँ साइड से भी। और इन्हीं लॉक को खोलना होता है जब फर्स्ट टाइम हम अपना ये खोलते हैं keyboard वगैरह, तो स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से हम इसको खोलते हैं। तो एक बार इसको कंफर्म कर दीजिएगा लगाने के बाद, जब भी अगर आप, आप लगा रहे हो इस तरह से चारों तरफ से लॉक लग गया है। तो ये हमारा डन हो चुका गाइस, और पीछे से हम इसके स्क्रू कस देंगे।
तो जितने भी दो या तीन स्क्रू आपने खोले थे तो हम वापस इसको वापस लगा देते हैं गाइस यहाँ पर। तो गाइस जब भी आप अपना keyboard निकाल रहे हो और अगर keyboard का आपने पूरा साइड से उसको अनलॉक कर दिया है और अगर आपको लग रहा है keyboard फंस रहा है कहीं पर निकालते वक्त, तो हो सकता है कि कोई स्क्रू रह गया हो, तो आप पीछे से चेक भी कर सकते हो कि आपने कोई गलत स्क्रू निकाला हो और keyboard वाला स्क्रू नहीं निकाला हो।
उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो जल्दी से हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपके मन में कोई भी सवाल है तो हमारे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। हमारे चैनल बिल्कुल नए हैं गाइस तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।